शादियों का सीजन चल रहा है और ऐसे में पूरा बिहार ही नहीं पूरा भारत शादी कर रहा है। आज की तारीख चौदह है, यानी कि आज से खरमास चढ़ जाएगा तो आज से शादियां अब अगले एक महीने तक नहीं होंगी। और इसी बीच हम सोचे कि आखिरी दिन आकर आपको एक ऐसी खबर बता दे कि जो सारे लफंगे लड़के हैं वो सावधान हो जाए। आठ साल पहले आरा के सिमरन शर्मा ने शादी की थी, उनके दो बच्चे हुए थे और अभी कल खबर आई कि साहब दोबारा शादी करने जा रहे थे और इसके बाद उनकी पहली पत्नी वहीं पहुंच गई। भाई साहब को चप्पल से पीटा, घसीट घसीट कर मारा और उसके बाद जो दूसरी शादी करने का सपना देख रहे थे सिमरन शर्मा जी, वो उनकी शादी नहीं हो पाई और जो फजीहत हुई वो अलग। अब नमस्कार, मेरा नाम prashant rai है, आप Janta Junction देख रहे हैं।
कोविड के दूसरी लहर में R T P C R test जो है सो लिए वो लेने के बाद जो है सो दो दिन के बाद रिजल्ट जो है सो इमीडिएट वो हमको अवेलेबल कराए। रिजल्ट में हम पॉजिटिव पाए गए। पॉजिटिव रिजल्ट होने के बाद जो है सो सबसे बड़ी समस्या ये हुई कि अब हम इसका ट्रीटमेंट कहाँ से कराएं। ये सबसे सबसे परेशानी वाली बात यही हुई। उसके बाद हनुमान जी से हम इस पर कंसल्ट किए, बातचीत किए। बातचीत होने के बाद जो है सो उन्होंने हर एक तरह से सपोर्ट करना शुरू किया। हनुमान ऐप को डाउनलोड करें और इसका बेनिफिट आप उठाएं।
आठ साल पहले आरा के सिमरन शर्मा ने शादी की थी, उनके दो बच्चे भी हैं और भाई साहब को पता नहीं कौन सा भूत सवार हो गया कि साहब फिर से शादी करने चले गए। और यह घटना कल आरा में हुई थी। गौसगंज के विश्वकर्मा मंदिर में सिमरन शर्मा शादी करने जा रहे थे और वो ये उनकी दूसरी शादी थी। और ऐन मौके पर जब पंडित जी ब्याह करा रहे थे तो उनकी पहली पत्नी पहुंच गई और उसके बाद जो हुआ वो अखबार में छपा हुआ है। हुआ ये कि पत्नी ने तो पहले अपने पति को खूब मारा और उसके बाद लड़की वालों को इतना बकझक किया, उनके साथ मिलकर उनको इतनी खरी खोटी सुनाई कि लड़की वाले भी परेशान हो गए। और इसके बाद जब लड़की वालों से यह पूछा गया कि क्या आपको पता था कि सिमरन शर्मा की कोई पहली शादी हो चुकी है, तो लड़की वालों ने कहा कि नहीं, ऐसा हमें बिल्कुल पता नहीं था और अभी हम जानकर बहुत भौचक्का है। उसके बाद लड़की वालों ने पूरा सामान लिया और वो वापस चले गए। आरा के सिमरन शर्मा ने जो ये किया है वो कितना गलत है ये आप भी समझ सकते हैं। लेकिन ऐन मौके पर जब उनकी पहली पत्नी पहुंची तो सिमरन शर्मा के पास कोई इस बात का जवाब नहीं था। जब उनकी पहली पत्नी से पूछा गया कि आपको कैसे मालूम चला कि आपके पति दूसरी शादी कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि मुझे भनक तक नहीं थी, मुझे एक रिश्तेदार ने बताया कि आपके पति दूसरी शादी करने जा रहे हैं, तब मैं गौसगंज के विश्वकर्मा मंदिर पहुंची हूं और यहां पे मैंने देखा कि मेरे पति, पति दूसरी शादी कर रहे हैं। वो अपने दोनों बच्चों के साथ वहां पहुंची थी और अपने पति को बहुत पीटी और उसके बाद शादी को टाल दिया गया। शादियों का सीजन चल रहा है, लोग शादियां कर रहे हैं, लेकिन इसी बीच ऐसी खबर का आना कहीं ना कहीं दुखद है। मान लीजिए कि किसी लड़के का पहला शादी हो गया है और वो दूसरा शादी कर रहा है अपनी पहली पत्नी और दो बच्चों को छोड़कर, ना उसको सूचित किए ना उसको बिना तलाक दिए, तो ये कितना गलत है आप समझ सकते हैं। बाकी इस खबर पर कोई अन्य अपडेट आएगा तो आपको हम बताएंगे। आप ऐसा बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि आपकी पत्नी जब आपको रोड पे आके मारेगी तो आप पता नहीं सहन कर पाएंगे कि नहीं, और वैसे भी एथिकली ये।